Hello everyone, welcome to my channel. मेरे चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं एक बहुत ही स्वादिष्ट केक की एक रेसिपी लाई हूँ जो कि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो चलिए आज की जो रेसिपी है वो है एक rasmalai cake की रेसिपी और मैं बहुत ही easy way में इसको बना के दिखाने वाली हूँ। और मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स के अंदर ही हमारा जो केक की रेसिपी है वो बनके रेडी हो जाए और टेस्ट के साथ हमें कोई भी कॉम्प्रोमाइज ना करना पड़े। तो मेरे जो रेसिपी है वो बहुत ही ज़्यादा इजी होता है, बहुत ही सिंपल होता है। तो इस रेसिपी को अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके बनाएंगे तो I am sure कि आपका जो केक का पंच है, क्योंकि केक बनाने के टाइम ना हमेशा एक चीज का ध्यान रखिएगा, हमारा जो केक का पंच होता है वो बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट एंड स्पंजी होना चाहिए, तब जाके हमारा जो केक का असली स्वाद है वो निखर के आता है। I am sure अगर आप मेरी रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हैं तो आपका जो केक का स्पंज है वो बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट एंड स्पंजी बनेगा और आपका केक बन जाएगा बहुत ही यमी एंड टेस्टी। तो चलिए केक की रेसिपी को झटपट से देख लेते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आता है तो कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करना ना भूले और नेक्स्ट आपको कौन सी केक की रेसिपी चाहिए उसके लिए भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। मेरे चैनल पे अगर आप नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। तो आज हम एक बहुत ही स्वादिष्ट rasmalai cake की रेसिपी बनाने जा रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है हंड्रेड एम एल मैदा। बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स है, कुछ भी ताम झाम की ज़रूरत नहीं है आपको। हाफ टी स्पून मिल्क पाउडर, मैंने यहाँ पे छोटा चम्मच का थोड़ा सा दो बार यूज़ किया है, तो आप हाफ टी स्पून का ले लीजिए। Half teaspoon baking powder and one fourth teaspoon baking soda, ठीक है, बस यही चाहिए। और थोड़ा सा सॉल्ट, इसको हम मिक्स कर देंगे। और थोड़ा सा सॉल्ट, ज़्यादा ना डालिएगा, थोड़ा सा ही डालना है हमें। इसको हम छान लेते हैं अच्छे से ताकि हमारा जो इंग्रेडिएंट्स है सारा इंग्रेडिएंट्स आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसको हम कर लेंगे साइड में। और अभी हम वेट इंग्रेडिएंट्स की आ, सारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं हम ले लेंगे।
मैंने यहाँ पे हंड्रेड एम एल शुगर लिया है, आइसिंग शुगर, या फिर आप पिसा हुआ घर पे जो बनता है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे यूज़ किया है दो अंडा। और मेरे पास एसेंस में बादाम का एसेंस आपके पास होगा तो आप यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास नहीं है तो मैं उसको उसके बदले मैं थोड़ा सा वैनिला एसेंस का यूज़ करूँगी। वन फोर्थ टीस्पून का वैनिला एसेंस लूँगी ताकि अंडे का जो स्मेल है वो निकल जाए। और मैंने यहाँ पे forty M L refined oil का यूज़ किया है, आप चाहे तो बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने लिया है यहाँ पे इलायची, जो छोटी इलायची होती है उसको मैंने घर पे ही पीस के यूज़ किया है क्योंकि इसका जो खुशबू है वो अलग ही आता है। और मिठाई वाला केक है तो इलायची पेस्ट तो पेस्ट या फिर पाउडर आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मिठाई वाला केक है तो इसके लिए मैंने इलायची पाउडर का यूज़ किया है, थोड़ा सा सॉरी पेस्ट का, इलायची को पेस्ट कर लिया था मैंने, उसका यूज़ किया है। और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और मिक्स हमें यही पे करना है, बाद में हमें ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, मैं हमेशा यही चीज़ बोलती हूँ। और मैं जो वेट ड्राई इंग्रेडिएंट्स है उसको मैं वेट इंग्रेडिएंट्स में टू टाइम में डालूंगी, मतलब हाफ हाफ करके डालूंगी, एक ही बार में पूरा इसको नहीं डालूंगी। और थोड़ा करके डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद मैं नेक्स्ट बैच यहाँ पे डालूंगी। तो आप यहाँ पे केसर का भी यूज़ कर सकते हैं, मिल्क में केसर को आ, थोड़ा सा भिगो के रख के उसका भी यूज़ कर सकते हैं। गरम मैं यहाँ पे वार्म वाटर का यूज़ करूँगी, आप उसके बदले उसको भी यूज़ कर सकते हैं, पर बेटर रहता है आप मैं जैसे बना रही हूँ सेम एज it is आप बनाइए। तो यहाँ पे मैं वार्म वाटर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो आ, केसर वाला दूध का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे, ज़्यादा फास्ट मिक्स हम नहीं करेंगे, धीरे धीरे इसको अच्छे से कट एंड फोल्ड मेथड में ही हम मिक्स करेंगे। तो ये हमारा बैटर हो गया है बिल्कुल रेडी। और मैंने केक टिन को भी रेडी कर लिया है। तो मैं दो सिक्स इंच का केक टिन में इसको हाफ हाफ करके डाल रही हूँ, मैं ज़्यादा भर के केक को नहीं बनाती हूँ। और मैंने ओवन को टेन मिनट के लिए पहले प्रीहीट कर लिया है। मैं इसको बेक करूँगी वन एटी डिग्री टेम्परेचर में ट्वेंटी फाइव मिनट के लिए। तो इसको मैं अच्छे से डैप डैप कर लूँगी। आप चेक कर लीजिएगा कितना टाइम आपको लगता है केक बेक होने में। तो ये मेरा केक हो गया है रेडी। इसको मैं ठंडा करके निकाल के स्लाइस कर लूँगी। यहाँ पे मैंने whipped cream को रेडी कर लिया है। इसमें मैंने थोड़ा सा lemon yellow colour, food colour और पिसा हुआ जो इलायची पेस्ट था, इलायची का पेस्ट था, उसको भी मैंने वन फोर्थ टीस्पून डाल के मिक्स कर लिया था, जिससे कि हमारा whipped cream में टेस्ट आ जाए। तो फर्स्ट लेयर यहाँ पे मैंने रेडी कर लिया है। चलिए सेकंड लेयर में मैं बताती हूँ कि लेयरिंग आपको कैसे करना है। लेयरिंग करते टाइम हमें इसी तरह से करना है जिस तरह से मैं कर रही हूँ, तब जाके आपका केक का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। तो लेयरिंग में हम क्या करेंगे, पहले स्पंज को रखेंगे, उसके बाद मलाई का, rasmalai का जो रस आता है उसको हम उससे हम पूरे स्पंज को सोक कर लेंगे इस तरह से, ताकि केक का जो पंच है उसमें रसमलाई का स्वाद भी आ जाए और फ्लेवर भी आ जाए। क्योंकि एक्चुअली इसमें ना हमें बादाम एसेंस की ज़रूरत होती है, केसर की ज़रूरत होती है, जबकि मैंने इसको दोनों में से किसी को भी यूज़ नहीं किया है। तो मैंने जो मलाई का रस है उसी को उसी से मैंने पूरे स्पंज को सोक कर लिया है ताकि टेस्ट बाहर आ जाए हमारा केक का। तो उसके बाद मैंने whipped cream को डाला है। उसके बाद जो मिठाई है हमारा रसमलाई का, उसको हमने छोटे छोटे पीसेस में कट करके उसको भी रख दिया है पंच के ऊपर, ताकि हमारा जो केक का टेस्ट है वो बहुत अच्छा है। तो उसके बाद हम पूरे केक को whipped cream से कवर कर लेंगे लास्ट लेयरिंग करने के। आपको whipped cream की रेसिपी चाहिए वो भी मिल जाएगा मेरे चैनल पे। अगर केक की एजेस को शार्प करना है वो भी मिल जाएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाके चेक कर सकते हैं आपको अगर देखना है वो वीडियो तो। तो मैं यहाँ पे केक की चारों तरफ की डिज़ाइन करने के लिए एक स्क्रैपर का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास ना हो तो आप न्यू कोम का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए इसका मैं यूज़ कर रही हूँ, अगर ना हो तो आप कोम का भी यूज़ कर सकते हैं, तभी ये डिज़ाइन आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं आलमंड और पिस्ता का जो छोटे छोटे पीसेस मैंने बनाया है उसको मैं चारों तरफ से स्टक कर दूँगी। इस तरह से अच्छे से पकड़ के हमें करना है ताकि केक फिसले ना, ठीक है। चारों तरफ अच्छे से लगा देंगे हम केस जो पिस्ता है और आलमंड है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जो मैंने यहाँ पे क्या किया है, रोज़ का जो पेटल्स है उसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो हम इसमें चारों तरफ केक की चारों तरफ रोजेस की पेटल्स लगा देंगे ताकि ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखे और एक अच्छा सा स्मेल भी आएगा। <laughs> तो आप इसको लगा सकते हैं, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास ना अवेलेबल हो तो कोई बात नहीं, आप इसके बिना भी काम चला सकते हैं। और इसके बाद मैंने यहाँ पे एक रसमलाई का जो मिठाई है मलाई वाला, उसको मैंने अलग एक रख दिया है डिज़ाइन करने के लिए। यहाँ पे आप आपकी मर्जी, आप कितना रसमलाई यूज़ करना चाहते हैं, ठीक है, आप उस हिसाब से यहाँ पे रख सकते हैं। आपको अगर मैं ऊपर में थोड़ा डिज़ाइन करूँगी, फ्लावर जैसा बनाऊँगी, आपको अगर वो नज़ल नहीं है आपको या फिर आपको बनाना नहीं है तो आप क्या करेंगे, सिंपली इसके ऊपर से भी आप पिस्ता और आलमंड और रोज़ेस के पेटल्स डाल के जितना रसमलाई आपको डालना है उतना रसमलाई चारों तरफ से डाल के भी छोड़ सकते हैं केक को, तब भी वह आपका केक बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखेगा। तो मैं थोड़ा सा डिज़ाइन करूँगी, डेकोरेशन करूँगी केक की, तो इसके लिए मैंने आ, इस नोज़ल का यूज़ करूँगी यहाँ पे। और एक मिठाई को मैंने मिडिल में डाल रखा है, ज़्यादा मिठाई का मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ, तो मिडिल में मैंने डाल रखा है एक, और चारों तरफ से इस तरह से फ्लावर जैसा, सनफ्लावर जैसा मैं बना दूँगी। चारों तरफ से मैं इसी तरह से बनाते जाऊँगी, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपको जिस तरह से भी डेकोरेशन करना है, डेकोरेशन टोटली आपके ऊपर है कि किस तरह से आपको केक की डेकोरेशन करना है। कोई भी नोज़ल यूज़ करके आप इसकी डेकोरेशन कर सकते हैं और जितना चाहे आप रसमलाई यूज़ कर सकते हैं, नो लिमिट। तो आपको जितना खाना है आप उस हिसाब से रसमलाई को रख सकते हैं, ठीक है। मेरे कहने का मतलब यही है। तो मैंने यहाँ पे पूरा कंप्लीट कर लिया है और नीचे से भी मैं थोड़ा सा डिज़ाइन कर दूँगी। तो हमारा अब केक का जो डेकोरेशन है वो हो गया है कंप्लीट। चलिए ऊपर ऐसे ही आप रख सकते हैं। चलिए थोड़ा सा ऊपर में भी सुना सुना लग रहा है, तो मैंने क्या किया है, जो आ, के पिस्ता और आलमंड था उसको भी रख दिया है थोड़ा सा चारों तरफ से अच्छे से, और रोजेस के जो पेटल्स थे वो भी मैं थोड़ा थोड़ा करके डाल दूँगी ताकि थोड़ा सा बहुत ज़्यादा मतलब थोड़ा सा सुंदर दिखे और कलरफुल भी हो जाए। ये देखिए इतना यम्मी एंड इतना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है हमारा केक, क्या बताऊँ। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।